सलमान के नए फिल्म का सीक्रेट हुआ आउट टाइगर 3 की कहानी कैसे हो गए ली और टाइगर 3 में किस एक्टर के साथ दिखेगा सलमान का एक्शन सी ये सब हम आपको बताएगे लेकिन इससे पहले हमारे चैनल को सब्स्ट्राइब ज़रूर करें बॉलिवड के सूपर स्टार सलमान खान फैंस की बीच हमेशा सूथियों में बने रहते हैं पिछले लंबे वक्त से फैंस सलमान खान और कैटरिना कैफ की टाइगर 3 का दिल थाम कर इंतिज़ार कर रहे हैं सलमान की ये फिल्म मूस्पविटेड फिल्मों में से एक है तो आपको बता दे कि ये फिल्म दिवाली के बॉके पर सिनेमा घरों में धबाका करनी हुई नजर आने वाली है वैसे तो फिल्म से जुड़ी जानकारी किसी को पता ना लगे इसके लिए सलमान ने फिल्म के सेट पर इस बार कापी कड़े इंतिज़ाम भी किये है लेकिन कोई बात मीडिया से नहीं चुप सकती और ये बात खुद सलमान भी बखू भी जाते हैं हर चीज़ को सीक्रेट रखने के बाद भी टाइगर 3 के सेट से एक ख़बर लीक हो गई फिल्म में इम्रान हाश्मी विलन के रूप में नज़र आने वाले हैं ऐसे में माना जा रहा है कि टाइगर और जोया को जिस दुश्मन की तलाश फिल्म में होगी वो कोई और नहीं बलकि इम्रान हाश्मी हो सकते हैं ट्रेड अनलिस्ट मनो बाला विजय बालन की माने तो टाइगर 3 फिल्म का एंड भी काफी अलग होने वाला है। फिल्म का अंत YRF यूनिवर्स के फ्यूचर प्रोजेक्ट से कनेक्टिड होगा और एनलिस्ट ने ट्विट करते हुए लिखा कि सल्मान खान की टाइगर 3 क्लिफ हैंगर पूरे YRF यूनिवर्स के लिए माहौल तयार कर देगा। वहीं सल्मान खान और इस YRF के बड़े प्रोजेक्ट का शारू खान भी एहम हस्ता होंगे। शारू का भले ही छोटा लेकिन बेहद ही दमदार खैम्यों होने वाला है। तो एक बार फिर से पठान और टाइगर को पढ़ने पर साथ देखना सभी के लिए काफी मज़िदार होगा। शूटिंग की बात करें तो माना जा रहा है कि सल्मान और उनकी टीम ने फिल्म का फर्स्ट शूटिंग शेडियूल पूरा कर लिया है। वहीं बीदे दिनों फिल्म के सेट से कुछ तस्वीरे भी वाइरल हुई थी। तो अगर आप सल्मान खान की फैन है और चाइगर टीम का आप दिल थाम कर इंदज़ार कर रहे हैं तो ये खबर आपके लिए है, आपको बताएे कि दिवाली के मौखे पर सल्मान की फिल्म टाइगर ट्रीम रिलीज होने वाली है। तो तयार हो जाए और दिवाले पर सल्मान की इस धमाकितार फिल्म को देख में जरू जाए